सेकेंड ईयर मैथ एक्सरसाइज 2.2 का Q.No.1 में इसमें देखेंगे कि what is open, closed, half open, half closed interval on a number line. तो ये जो टर्मिनोलॉजी है इनको समझने के लिए एग्जाम्पल लेते हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, नंबर लाइन ड्रा करेंगे। तो नंबर लाइन में जो सेंटर है यहाँ पे आप ज़ीरो रखेंगे। ज़ीरो के जो राइट साइड पे आप पॉजिटिव नंबर रखेंगे, वन टू थ्री, ये डैश डैश, और ये मूव करेंगे टुवर्ड्स द पॉजिटिव इन्फिनिटी। इसी तरह जो ज़ीरो के लेफ्ट साइड पे है ये आप नेगेटिव नंबर लेंगे, minus one, minus two, minus three, dash dash, ये कहाँ तक मूव करेंगे, नेगेटिव इन्फिनिटी तक। याद रखिए जो नेगेटिव इन्फिनिटी और पॉजिटिव इन्फिनिटी ये रियल नंबर में शामिल नहीं है। तो सबसे पहले जो हाफ क्लोज्ड इंटरवल है, तो half closed interval, half open interval, वो कॉन्सेप्ट समझते हैं कि एग्जाम्पल की मदद से। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं कि जो x की वैल्यू है, फर्ज करें x is greater than one, equal और लेस देन थ्री। तो आप देखिए जो x की वैल्यू है it is between one and three, मतलब x की वैल्यू वन और थ्री के दरमियान है, इसमें वन जो है वो शामिल नहीं है लेकिन थ्री शामिल है। जहाँ पे इक्वल साइन है उसका मतलब है कि वो खुद भी उसमें शामिल है। तो जब आप इसको सबसे पहले आप इसको नंबर लाइन पे ड्रा करेंगे तो वन से लेकर थ्री तक, ये वन और ये थ्री, तो वन से लेकर थ्री तक आप देखिए क्योंकि वन शामिल नहीं है इस वजह से आप जो सर्कल है उसको आप ओपन रखें, ठीक है, एम्प्टी रखेंगे। क्योंकि थ्री शामिल है तो आप जो सर्कल है इसको आप फिल करेंगे। तो ये सोल्यूशन सेट है, मतलब यह इसका मतलब ये है कि जो वैल्यू है x की वो वन से लेकर थ्री तक है, वन इसमें शामिल नहीं है लेकिन थ्री इसमें शामिल है। अभी इसको जब आप मैथमेटिकल फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है, तो आप इसको कुछ इस तरह लिखेंगे, क्योंकि वन शामिल नहीं है तो आप स्क्वायर ब्रैकेट आप लिखेंगे, और इसी तरह सबसे पहले इसका सोल्यूशन सेट है वन से लेकर थ्री तक, क्योंकि वन शामिल नहीं है तो आप स्क्वायर ब्रैकेट को उल्टा करके लिखेंगे, थ्री क्योंकि इसमें शामिल तो आप स्क्वायर ब्रैकेट को सीधा करके लिखेंगे। तो यहाँ भी आप देखिए वन शामिल है तो आपने स्क्वायर ब्रैकेट को उल्टा करके लिखा, थ्री शामिल है तो आप स्क्वायर ब्रैकेट को आप सीधा करके लिखेंगे। तो इसको कहते हैं, जब आप इसको इस तरह लिखेंगे इसको कहते हैं half open interval, half open. इसी तरह एक और एग्जाम्पल लेते हैं। इसी एग्जाम्पल को मैं इसको वन को शामिल करता हूं और थ्री को यहां से रिमूव करता हूं। जब आप इस तरह करेंगे तो आप खुद देखें, जब आप तो इसको मैं ताकि ये मिक्स ना हो तो इस एग्जांपल को यहाँ पे दूसरा, यहाँ पे मैं नंबर लाइन ड्रा करता हूँ फिर से, यहाँ पे पॉजिटिव इन्फिनिटी रखेंगे, zero one two three, minus one, minus two और माइनस थ्री, और ये नेगेटिव इन्फिनिटी तक मूव करेंगे।
तो यहाँ पे इसी एग्जांपल को यहाँ पे मैं लिखता हूँ वन इज इक्वल और less than x, x is less than three, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए इसका मतलब है कि x की जो वैल्यू है it is between one and three, इसमें वन शामिल है लेकिन थ्री जो है वो खुद शामिल नहीं है। तो जब आप इसको नंबर लाइन पे ड्रा करेंगे वन से लेकर थ्री तक, तो ये वन और ये थ्री, वन से लेकर थ्री तक आप देखिए वन शामिल है तो आप क्या करेंगे, इसको आप फिल करेंगे, थ्री शामिल नहीं है तो आप इसको एम्प्टी रखेंगे। अभी जब आप इसको लिखेंगे मैथमेटिकल फॉर्म में, जब आप इसको मैथमेटिकल फॉर्म में लिखेंगे तो आप इसको कुछ इस तरह लिखेंगे, वन से लेकर थ्री तक आप देखिए वन शामिल है तो आप ब्रैकेट को सीधा करके लिखेंगे, आप देखिए थ्री शामिल नहीं है तो आप जो स्क्वायर ब्रैकेट है उसका उल्टा करके लिखेंगे। तो दोनों में आप फर्क देखिए, यहाँ पे स्टार्टिंग में ब्रैकेट उल्टा है, एंड में जो है ब्रैकेट सीधा है, तो ये हुआ हाफ ओपन इंटरवल्स। यहाँ पे शुरू में ब्रैकेट सीधा है, आखिर में ब्रैकेट उल्टा है, तो उसको लिखेंगे हाफ क्लोज इंटरवल, ठीक है। ये होपफुली कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। अभी हाफ ओपन और हाफ क्लोज्ड आपको समझ आ गया। अभी मैं ओपन और क्लोज इंटरवल की बात करता हूँ, एग्जाम्पल की मदद से आपको समझाऊंगा। तो सबसे पहले एग्जाम्पल करते हैं क्लोज इंटरवल की। यही इसी एग्जाम्पल को लेते हैं कि x is equal और लेस देन वन एंड इक्वल और लेस देन थ्री। तो जब सबसे पहले आप नंबर लाइन ड्रा करेंगे, सेंटर में आप जीरो रखेंगे, वन टू थ्री, इसके राइट साइड पे पॉजिटिव नंबर, ये मूव करेंगे टुवर्ड्स द पॉजिटिव इन्फिनिटी और जीरो के लेफ्ट साइड पे रखेंगे नेगेटिव वैल्यूज और ये मूव करेंगे नेगेटिव इन्फिनिटी तक। अभी आप सबसे पहले देखिए x की वैल्यू है वन से लेकर थ्री तक, तो ये वन और ये थ्री। आप देखिए वन और थ्री दोनों इसमें शामिल हैं क्योंकि इक्वल लगा हुआ है, तो आप दोनों को क्लोज, ठीक है, ये जो सर्कल है दोनों को आप फिल करेंगे। तो x की वैल्यू, इसका मतलब है x की वैल्यू वन से लेकर थ्री तक, वन और थ्री ये खुद भी जो एक्सट्रीम वैल्यू है ये भी खुद शामिल है। अभी जब आप इसको मैथमेटिकल फॉर्म में लिखेंगे तो सोल्यूशन क्या है, वन से लेकर थ्री तक वन शामिल है तो ब्रैकेट को सीधा करके लिखेंगे, थ्री शामिल है तो ब्रैकेट को आप सीधा करके लिखेंगे। इसी को, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं क्लोज्ड इंटरवल। अभी आपको जो है ओपन इंटरवल समझाता हूं, ठीक है। इसी एग्जांपल को लेते हैं, इसको मैं रिमूव नहीं करूंगा ताकि आप दोनों को कंपेयर करके, ठीक है, दोनों में कि वो बिल्कुल क्लोज इंटरवल क्या है और ओपन इंटरवल क्या है। इसी एग्जांपल को लेते हैं, फर्ज करें मैं लिखता हूं one is less than x and x is less than three. तो पहले आप नंबर लाइन ड्रा करें, ये नेगेटिव इन्फिनिटी, ये पॉजिटिव इन्फिनिटी, सेंटर में जीरो, इसके राइट साइड पे पॉजिटिव नंबर वन टू थ्री, इसके लेफ्ट साइड पे नेगेटिव नंबर।
आप देखिए x की जो वैल्यू है, x की वैल्यू कहाँ से लेकर कहाँ तक है, वन से लेकर थ्री तक, तो वन थ्री। आप देखिए जो वन है ये खुद भी शामिल नहीं है सोल्यूशन सेट में और थ्री भी, बल्कि इसका मतलब है x is between one and three. X जो है एक और थ्री के दरमियान, लेकिन एक और एक और तीन ये खुद इसमें शामिल नहीं है। तो ये देखिए ये इसका सोल्यूशन सेट है। आप दोनों को एम्प्टी रखेंगे। इसको जब आप मैथमेटिकल फॉर्म में लिखेंगे तो आप लिखेंगे सोल्यूशन सेट कहाँ से लेकर कहाँ तक है, वन से लेकर थ्री तक। वन भी शामिल नहीं है तो आप ब्रैकेट को उल्टा करके लिखेंगे, थ्री भी शामिल नहीं है तो आप ब्रैकेट को उल्टा करके लिखेंगे। इसको कहते हैं ओपन इंटरवल। इसको जो है आप इस तरह भी लिख सकते हो, कुछ बुक्स में उन्होंने पैरेंथेसिस की सूरत में लिखा है वन थ्री, ये भी ओपन इंटरवल है, तो इसको आप इस शक्ल में भी लिख सकते हो। जो एक्सरसाइज है, जो Q.No.1 का जो एग्जाम्पल है वो जो है वो आपका असाइनमेंट है। Thank you.